वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग यूपी के current affairs को देखेंगे। अब जो आपका समीक्षा अधिकारी का एग्जाम है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी ये जो सीरीज़ रहेगी इसमें हम लोग 500 एमसीक्यू कवर अप करेंगे यूपी current affairs के। अब ये जो current affairs रहेगा ये पिछले एक से डेढ़ साल तक हम पूरा current affair cover up करेंगे। जो भी यूपी स्पेसिफिक current affair रहा है जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो सब कुछ यहाँ पर कवर अप होगा। अगर आप लोग इस पीडीएफ को चाहते हैं या फिर इस जैसी और पीडीएफ चाहते हैं तो उसके लिए आपको सिंपली हमारा जो कोर्स है जिसमें आपको तीन सौ रुपये का पेमेंट करना रहेगा, जिसमें आपको यूपी के current affairs के 500 एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाएँगे। इसके अलावा 2000 एमसीक्यू आपको प्रोवाइड किए जाएँगे current affairs के। इसके अलावा Telegram Channel पर डेली बेसिस पर आपको एक सेक्शनल टेस्ट जो है उसको कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें 25 क्वेश्चंस का वो रहेगा और वो टॉपिक वाइज रहेगा। टॉपिक वाइज इन सेंस की टॉपिक वाइज भी नहीं, मतलब सब्जेक्ट वाइज जो आपका टॉपिक्स दे रखे हैं सिलेबस में उसकी बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि आपका इंडियन हिस्ट्री है या फिर फ्रीडम स्ट्रगल है, साइंस वाला पोर्शन है, वो रहेगा। इसके अलावा आपको फुल लेंथ टेस्ट प्रोवाइड किए जाएँगे और ये जो फुल लेंथ टेस्ट रहेंगे ये आपके हफ्ते में तीन दिन कंडक्ट करवाए जाएँगे, ठीक है, हर हफ्ते। सो, अगर हम बात करें इन ऑल तो ये तकरीबन आपको कितने टेस्ट हो गए, दस टेस्ट। ये दस टेस्ट आपको प्रोवाइड किए जाएँगे, फुल लेंथ रहेंगे, जिसमें जीएस भी रहेगा और उसमें हिंदी भी इंक्लूडेड रहेगा। ये सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा जो मिसलेनियस टॉपिक्स हैं जैसे सेंसस हो गया या फिर फॉरेस्ट रिपोर्ट हो गई या फिर सैंपल सर्वे हो गया, तो ये सब कुछ भी आपको पीडीएफ के माध्यम से कवर अप करवाया जाएगा। सो, अगर आप चाहें इस कोर्स में एनरोल करवाना तो उसके लिए आपको सिंपली nine zero two seven two eight one three seven six या फिर six three nine five six four double nine zero one इन नंबर्स पर आप मुझसे जो है टेलीग्राम और व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं और इस कोर्स में एनरोल करवा सकते हैं मात्र तीन सौ रुपये के पेमेंट के साथ। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। यहाँ पर जो हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि निम्न में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में मछलियों की नई प्रजातियों को तैयार करने और मछली के बीज पर शोध के लिए एक एक्वा पार्क इसका निर्माण किया गया है या फिर किया जाएगा, तो ये है आपका गोरखपुर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में रन फॉर यूनिटी इसका आयोजन किया गया, तो यह है आपका लखनऊ। लखनऊ में इसका आयोजन किया गया था। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से किस राज्य सरकार ने निराश्रित गौवंश को संरक्षित करने के लिए एक विशेष अभियान शुरू किया। अब ये उत्तर प्रदेश की सरकार है जिसने इस अभियान को शुरू किया, जो मतलब निराश्रित गौवंश है जिनका कोई आ, मालिक नहीं है, उनके संरक्षण के लिए विशेष अभियान उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया। अगले क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्वच्छ अभियान स्वस्थ अभियान नाम से एक अभियान शुरू किया गया, इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है मंदिरों के आसपास जो सफाई रखना, ये इसका पर्पस है। जब आप देखते हो त्योहारों के टाइम पे बहुत ज़्यादा गंदगी फैलती है, कूड़ा करकट होता है, सो उस सबसे मंदिरों को सुरक्षित रखने के लिए, साफ स्वच्छ रखने के लिए इस अभियान को शुरू किया गया।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा हलाल प्रमाणित कौन कौन से उत्पादों के उत्पादन, भंडारण और बिक्री पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया गया है। सो इसमें कुछ दवाएँ हैं, कुछ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हैं जिन पर प्रतिबंध है। खाद तेल और डेयरी उत्पाद इसके अंदर शामिल हैं और पेपरमिंट तेल, ये तीनों ही इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। यानी कि ऑल ऑफ द अबव या फिर उपर्युक्त सभी, ये हमारा यहाँ पर आंसर आएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निम्न में से किस जिले में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय इसको स्टार्ट किया जाना प्रस्तावित है, तो क्या आ जाएगा आपका गोरखपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में 31 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने निपुण असेसमेंट टेस्ट में ए प्लस कैटेगरी हासिल की, तो ये कहाँ है आपका लखनऊ। लखनऊ के 31 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी इसके अंदर जो है ए प्लस कैटेगरी में उन्होंने अपना पार्टिसिपेट वो करा, ठीक है। सो, इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, ये जो क्वेश्चन है आपका ये है टी एल वासवानी जयंती के बारे में। अब टी एल वासवानी कौन थे, क्या कुछ था इनके बारे में ये जानना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहली बात करेंगे टी एल वासवानी, इस जयंती को उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो meat free day, meat free day के रूप में मनाएगी, ठीक है। अब ये हर साल मनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष में पांच दिवस, जिसमें महावीर जयंती, बुद्ध जयंती, गांधी जयंती, साधु टी एल वासवानी और शिवरात्रि, ये पांच ऐसे दिन हैं जिस दिन मीट फ्री डे इनको घोषित किया गया है। इसके अलावा अगर हम टी एल वासवानी के पूरे नाम की बात करें तो इनका नाम है आपका थानवर दास लीलाराम वासवानी। ये एक साधु थे और ये भारतीय शिक्षाविद भी थे और इन्होंने शिक्षा में मीरा आंदोलन इसको शुरू किया है। सो इस तरीके से देखें तो ये तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर हमारे कैसे हैं, सही हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें आपसे पूछा गया उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा देश भर में आयोजित किए जाने वाले संस्कृति उत्सव के संदर्भ में निम्न कथनों पर आप विचार करें। पहला है कि इसका आयोजन 25 दिसंबर से 26 दिसंबर 2024 तक किया गया। दूसरा है इसकी थीम क्या है, संस्कृति हमारी पहचान, ये इसकी थीम है। सो ये दोनों ही पॉइंट इसके बारे में याद रखिएगा कि कब इसको आयोजित किया गया और क्या मतलब आयोजित किया जाएगा और क्या इसकी थीम रही है। दोनों ही यहाँ पर स्टेटमेंट हमारे करेक्ट हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में रहने वाली जो आशी हैं, इनको मुंबई में आयोजित फिल्म फेयर में लस्ट स्टोरी सेकंड इसके लिए बेस्ट पिक्चर और बेस्ट डायरेक्शन का पुरस्कार दिया गया। तो ये बरेली जनपद की रहने वाली हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें कि उत्तर प्रदेश के किस जिले को जल जीवन मिशन के तहत फोर प्लस या फिर फोर स्टार श्रेणी में शामिल किया गया। सो ये है आपका गाजियाबाद का जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि राष्ट्रीय खेल 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले के अरविंद सिंह ने मेंस डबल्स रोइंग प्रतियोगिता इसमें स्वर्ण पदक जीता? तो ये है आपके कहाँ के? बुलंदशहर के। सो अरविंद सिंह का आपको दो तरीके से याद रखना है, पहला ये बुलंदशहर के हैं, दूसरे इन्होंने मेंस डबल्स रोइंग प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है कि निम्न में से किसे पूर्वोत्तर रेलवे की प्रथम महिला महाप्रबंधक नियुक्त किया गया? नाम क्या है इनका? सौम्या माथुर। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें कि उत्तर प्रदेश के कितने जिलों में जल दिवाली मनाई जाएगी, तो आंसर क्या आएगा आपका? थर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि उत्तर प्रदेश के आनंद डेयरी संस्थान या फिर हम कहें तो कंपनी, इसने पशु चारा और नस्ल सुधार के लिए किस देश की कंपनी के साथ एमओयू हस्ताक्षर किया? तो ये ब्राजील की एक कंपनी है जिसके साथ में एमओयू साइन किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है कि Q S Asia university ranking 2024 में आईआईटी कानपुर को कौन सी रैंक प्राप्त हुई? तो इसको प्राप्त हुई है सिक्सटी थर्ड यानी कि तिरसठवीं रैंकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है निम्न में से किस राज्य सरकार ने अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के गठन को मंजूरी दी? तो वो है आपका उत्तर प्रदेश का जिला, सॉरी उत्तर प्रदेश राज्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में दूसरा औद्योगिक गलियारा बनाया जाएगा? तो वो है आपका प्रयागराज। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यूपी का पहला ई ऑफिस सिस्टम किस जिले में लॉन्च किया गया? तो वो है आपका कन्नौज, यहाँ पर ई ऑफिस सिस्टम को लॉन्च किया गया। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संचालित एक मुश्त समाधान योजना निम्न में से किस क्षेत्र से रिलेटेड है? तो वो है आपका बिजली क्षेत्र यानी कि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट से रिलेटेड है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या दीपोत्सव में कितने लाख दिए जलाकर Guinness book of world record हासिल किया? तो वो है आपके बाईस दशमलव तेईस लाख दिए जो है वो उनको जलाया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि उत्तर प्रदेश के किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने वायु गुणवत्ता की निगरानी हेतु ए टी एम ए एन नामक उत्कृष्टता केंद्र का निर्माण किया? That is I I T Kanpur. Next question की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से किस राज्य सरकार द्वारा छात्रों के लिए हर बच्चे के लिए एक हर हथियार अधिकार जो है ये अभियान शुरू किया गया। हर बच्चे के लिए हर अधिकार, ये अभियान उत्तर प्रदेश की सरकार है इसके द्वारा शुरू किया गया है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर दो स्टेटमेंट दे रखे हैं और ये दो स्टेटमेंट चौधरी चरण सिंह के बारे में है। ये हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं। इनकी जयंती को किसान सम्मान दिवस के रूप में मनाया जाएगा, बिल्कुल सही है। और इन्होंने prevention of division of holdings below a certain minimum नामक बुक भी लिखी है। तो ये बोथ स्टेटमेंट इनके बारे में सही हैं। जब आप एग्जामिनेशन में देखोगे तो आपको बुक से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, उस मोमेंट पर आपको याद रखना है इनके बारे में। इसके बाद आज के आखिरी क्वेश्चन की बात करें कि उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस जिले के मतलब ये जो समूह दे रखा है जिलों का, इसमें जनजातीय संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा। तो इसमें मिर्जापुर, सोनभद्र और महाराजगंज, इन तीन जिलों में क्या करा जाएगा, जनजातीय संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा। सो, इसी के साथ आज के इस सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग इन वीडियोस को देखिए और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्स के लिए तो आप ज़रूर उसके अंदर एनरोल कराइए, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा उससे। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.